हाय स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Haryana Board की नई किताब हमारा भारत IV। तो जो नई किताब है इतिहास की, उसका पार्ट नंबर दो हम आज करने वाले हैं। इस वीडियो में बिल्कुल लाइन बाय लाइन हम समझने वाले हैं चैप्टर को, एक एक लाइन आपके मतलब बेसिकली पूरा चैप्टर आपके सामने पढ़ने वाला हूं, आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं, तो बड़ा मज़ा आएगा चैप्टर के अंदर। चलो शुरू करते हैं। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL क्लास। देखो भाई, अब मैंने जो है ना आपके लिए अभ्यास के प्रश्न उत्तर, महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर, एमसीक्यू, ये सारी चीज़ें मैंने लिख दी हैं, साथ में नोट्स भी हैं, तो रिटर्न में है और वीडियोस भी मिल जाएंगे आपको इनकी, तो प्लेलिस्ट के अंदर आप चेकआउट कर सकते हो। और जो रिटर्न कंटेंट है आपका वो आपको C C L chapter dot com हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है, तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा। अब ये वाला जो चैप्टर है, पहले हम समझते हैं इस चैप्टर में मिलेगा क्या, क्योंकि भाई ऐसे पढ़ने में मज़ा नहीं आता, मतलब हमें पता नहीं क्या ही मिलेगा, ऐसे सरप्राइज नहीं होना। ला-, प्रीवियस चैप्टर में हम क्या पढ़ के आए थे, साम्राज्य मतलब समाज को सुधारने के लिए बहुत सारे जो है लोगों ने अपने योगदान दिए, कुछ कुछ जो है धर्म या संवाद कुछ भी बना के जो भी तरीका अपनाया उन्होंने, लेकिन समाज को सभ्य बनाने की कोशिश करी। लेकिन यहाँ पे जो है क्या हुआ, राष्ट्रीय चेतना के तत्वों की हम बात करेंगे, यानी कि राष्ट्रीय चेतना यानी कि जो अंग्रेजी लोग थे ना, पहले हम मस्त चिल जिंदगी जी रहे थे, बहुत सारे जो है धर्म संवाद कुछ भी चले जा रहा था देश के अंदर, प्रथाएं चल रही थी बहुत सारी, उनका उन विरोध करते जा रहे थे लोग। लेकिन जो है समय बीतता गया और अंग्रेज घुस गए देश के अंदर। अंग्रेज समझते हो ना, ब्रिटिश गवर्नमेंट, अंग्रेज जो अंग्रेजी सरकार थी, यूरोपियन लोग थे जो, वो देश के अंदर घुसने लग गए थे। वो जो है उपनिवेशवाद बनाने के चक्कर में थे। अब उपनिवेशवाद क्या होता है, वो लोग जो है मान लो हमारा उनका एक देश है जिसको हम ए नाम देते हैं और एक देश है बी, बी से आप मान लो भारत अपना, ठीक है। ऐसा अकेला भारत नहीं था जिसके अंदर वो घुसे थे, उसके अलावा भी बहुत सारे देश थे। तो इन्होंने क्या करा, यहाँ वाले देश जो है यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे आके कब्जा करेंगे और कब्जा करने के बाद में यहाँ पे अपना व्यापार करेंगे, फ़ायदा लेंगे, पैसा लेंगे और वो लेके यहाँ पे पहुँच जाएंगे। तो उससे होगा क्या, ये देश तो गरीब था, मतलब नॉर्मल था, वो जो है ऐसा नहीं है कि अमीर ताकतवर देश पे हमला करेंगे, वो ऐसे देश पे करेंगे जब ये देश तो ताकतवर है लेकिन ये वाला कमज़ोर हो, तो ऐसे कमज़ोर देशों पे हमला करते और कम-, हमला करने के बाद उसको कब्जा करते और उसको लूट डालते और उसके बाद उसको नहीं छोड़ते बिल्कुल भी, मतलब मरने तक भी नहीं छोड़ते, उसको डेड कर देते बिल्कुल। लेकिन डेड हुआ नहीं कोई भी देश, क्योंकि भैया लोग भड़क जाते हैं ना, तो लोग ऐसे थोड़ी ना, मतलब ऐसे मजाक थोड़ी ना इतनी सारी पब्लिक को संभालना, तो उस वजह से बच गया देश। एक महान क्रांति हुई जिसको हमने नाम दिया, नाम क्या दिया हमने, कुछ नाम नहीं दिया भाई, अट्ठारह सौ सत्तावन में हो गई थी, तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति उसको कहा जाता है, जिसमें बहुत सारे स्वतंत्रता सेनानियों ने भारत के लिए इस उपनिवेशवाद, यूरोपियन यूरो जो उपनिवेशवाद का सिस्टम था उसके विरोध में आंदोलन करा। बहुत खतरनाक आंदोलन था, अंग्रेजों को हिला डाला था एक ही झटके में। तो वो सारी चीज़ें हमें इस चैप्टर में मिलेंगी।
तो मस्त चैप्टर है, मज़ा आएगा। चलो शुरू करते हैं अब इसको। मैंने आपको ओवरव्यू इसीलिए दिया क्योंकि आपको चैप्टर का एक बार ये समझ आ जाए ना, मतलब हमें मिलेगा क्या चैप्टर में, है ना। तो ये ज़रूरी होता है कि कोई भी चैप्टर आप पढ़ रहे हो उसके लिए आप प्रिपेयर हो जाते हो मेंटली कि भाई हाँ हमें ये चीज़ें मिलेगी। आपको जो थोड़ा बहुत पहले पता होता है, पिछली क्लासेज में पढ़ा है, तो वो सारी चीज़ें धीरे धीरे याद आने लगती हैं कि भाई ऐसा ऐसा भी हो सकता है, ऐसा ऐसा भी हो सकता है। तो अगर याद नहीं आता तो फिर यार आप पढ़ के नहीं आए पिछली क्लासों में बढ़िया से। चलो देखते हैं, रटने वाला सीन मत करना, रटने वाले में मज़ा नहीं आएगा आपको, समझने वाले में आएगा। कहानी समझो यहाँ पे टोटली, अगर कहानी समझ दी तो एग्जाम में आप आराम से कर लोगे। कहानी नहीं समझ रहे, ऐसे रट रहे हो बैठ के, तो भैया फिर थोड़ी दिक्कत हो सकती है। बाकी मैंने तो क्वेश्चन आंसर वगैरह आपके लिए प्रोवाइड करा दिए हैं काम के जो जो हैं, तो वो भी आपको मिल जाएंगे, प्लेलिस्ट में जाके देख लेना। अब शुरू करते हैं। इन विषयों के अध्ययन के बाद हमें लगता है कि भारतीय विदेशी दासता व शोषण के से असंतुष्ट रहे तथा उन्होंने विदेशियों के भारतीय संस्कृति में हस्तक्षेप का लगातार विरोध किया। अंग्रेजों के समय में तो यह विरोध किसी न किसी रूप में तथा किसी न किसी क्षेत्र में हर साल होता रहा, जिसका सामूहिक प्रतिक्रिया अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के रूप में हुई। यानी कि ऐसा नहीं था कि भाई सीधा लोग पूरे आराम से चिल मार रहे थे और एकदम से अंग्रेजों को कुछ धप्पा लग गई, जैसे विश्व युद्ध छिड़ गया हो। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति ऐसी नहीं हुई थी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पहले जो है ना देश के अंदर बहुत बवाल मचे हुए थे। मतलब एकदम से नहीं होता कुछ भी, धीरे धीरे कहीं पे कोई विरोध कर रहा है, कहीं पे कोई, कहीं पे कोई, ऐसे पूरे देश में विरोध चल रहे थे अंग्रेजों के खिलाफ। लेकिन ये थी एक सामूहिक प्रतिक्रिया, यानी पूरा देश इकट्ठा होकर इस क्रांति में हिस्सा लिया था, तो इसीलिए ये फेमस है, ये बड़ी क्रांति, महान क्रांति बन गई थी। उन्नीसवीं शताब्दी में भारतवासियों ने राजनीतिक राष्ट्रीय चेतना की उत्पत्ति हुई और यह प्रबल हुआ कि भारत भारत भारतवासियों के लिए है तथा भारतीय संसाधनों का केवल भारतवासियों का ही अधिकार है। इसी शताब्दी में भारतीयों में अपनी सभ्यता, संस्कृति व इतिहास के प्रति गौरव व आत्मसम्मान का वह भाव उत्पन्न हुआ जो सदियों की दासता के कारण धूमिल पड़ चुका था। राष्ट्र का अर्थ क्या होता है? जो ये राष्ट्र की हम बात कर रहे हैं कि भाई हमारा राष्ट्र है, तो राष्ट्र होता क्या है? राष्ट्र से हमारा मतलब एक ऐसे जन समूह से है जो किसी भाग भौगोलिक सीमा के निश्चित क्षेत्र में रहता हो। जैसे सीमा आपने नक्शा देखा है ना, मानचित्र देखा है, तो मानचित्र में आपने देखा होगा ऐसे कुछ लाइनें सी बनी हुई है देश के लिए, ऐसे लाइनें, तो ये हमें डिनोट करती है भाई हमारा जो है ना इलाका यहीं तक है, इससे ज़्यादा हमारा इलाका नहीं है यहाँ पे। अगर हम इससे ज़्यादा कहीं और जाएंगे तो वो किसी और का, किसी और, कोई और राष्ट्र है वहाँ पे, ठीक है। लेकिन पहले जो है ना इतना सा भारत नहीं था जितना आपको ये फोटो में मैं टेढ़ा मेढ़ा सा बनाया है, तो इतना नहीं हुआ था, होता था। पहले जो भारत है ये नीचे वाला हिस्सा हमारे भारत का, और ये है ऐसे और ऐसे करके ऐसे था भारत पहले, काफ़ी बड़ा भारत होता था। अब ऐसे वाले में क्या था, ये जो इधर बांग्लादेश पड़ता था, इधर पाकिस्तान चला गया, तो ये सारा इकट्ठा भारत था उस क्रांति के टाइम पे, तो बहुत बड़ा था भारत उस टाइम पे।
भारत एक, ये तो हो गया ना, हाँ वापस कर लेता हूँ चेकआउट। तो भौगोलिक सीमा के निश्चित क्षेत्र में रहता हो, समान हितों, समान इतिहास, समान परंपरा और समान भावनाओं से बंधा हो, वह जिसमें एकता के सूत्र में बंधने की उत्सुकता और समान राजनीतिक महत्वाकांक्षा पाई जाती हो। यानी कि लोग जो है ना इकट्ठे होते हैं अपने अपने धर्मों के बेस पे या कोई भी रीजन रहा हो उनका, तो वो अपने दायरे बना लेते हैं उसकी वजह से। भारत एक प्राचीन संस्कृति और भौगोलिक राष्ट्र है तथा विश्व की प्राचीनतम सभ्यताओं में से एक है। अब ये प्राचीनतम सभ्यताओं में से एक क्यों बोलते हैं? क्योंकि आपको पता है यहाँ पे कौन सी सभ्यता मिली थी, मोहनजोदड़ो की सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता जिसको जानते हैं ना, तो वो सभ्यता हमको मिली थी, तो इसीलिए हम कहते हैं प्राचीनतम सभ्यताओं में से एक है भारत भी, जिसे समय समय पर अनेक महान शासकों ने राजनीतिक एकता के सूत्र में पिरो दिया। अब ये राजनीतिक एकता का मतलब पूरा जो राजनीति थी ना, मतलब एक ही राजा राज करता था पूरे भारत पे। कुछ राजा तो ऐसे हुए थे जिन्होंने भारत से आगे चीन और ये अरब तक भी जो अपना राज कर लिया था भारत के राजाओं ने, तो इतने खतरनाक खतरनाक भी राजा भारत में हुए हैं। भारत रूपी राष्ट्र के नाम का वर्णन प्राचीन ग्रंथों में भी मिलता है। एक उदाहरण देखो, उत्तरम यत समुद्रस्य हिमा, ये जो है ना यहाँ पे आप समझोगे नहीं, मतलब संस्कृत है थोड़ी थोड़ी सी, मतलब थोड़ी क्या सारी संस्कृत है यार, कोई ना, आप एट्थ तक तो पढ़ के आए हो संस्कृत, तो थोड़ा थोड़ा समझ आएगा। देखो उत्तरम उत्तर दिशा में, उत्तर दिशा में बता रहे हैं कि समंदर वगैरह, समुद्र से वहाँ तक उत्तर दिशा में दूर तक, हिमालय पर्वत के दक्षिण से लेकर मतलब दूर दूर तक है ये, उत्तर में हमारा ये है और दक्षिण में ये है, मतलब पूरा जो है दायरा बताते हैं हमको इस पैसेज के अंदर। वर्ष तद भारतम नाम भारतीयतर संतति, और इसी को हम भारत कहते हैं। चलो वैसे मेरे को संस्कृत आती नहीं है इतनी अच्छी, तो तुक्का बिठा रहा हूँ, ठीक है, तो आपको जो भी समझ आ रहा है उसमें से कर लेना, मतलब वैसे करना वरना कुछ नहीं है उसका। चलो अर्थात दे रखा है, वैसे दिक्कत की बात नहीं है, हम जो है पंडित तो है नहीं भैया अब की भैया संस्कृत समझ लेंगे अच्छे से, क्योंकि यार बहुत टाइम हो गया पढ़े हुए, आप तो एट्थ में थे, अब मेरे को तो बहुत ज़माना बीत गया। अब देखो अर्थार्थ बता रखा है यहाँ पे, समुद्र के उत्तर में और हिमालय के दक्षिण में, समुद्र के उत्तर में यानी कि ऊपर की साइड, और हिमालय ऊपर है ना हमारा, तो उसके दक्षिण में जो भूभाग स्थित है उसका नाम भारतवर्ष है, उसकी संतानें भारतीय कहलाती हैं। तो ये है उसका मतलब। और यहाँ पे एक कमाल का फैक्ट दे रखा है, फैक्ट पढ़ने में मुझे अलग ही मजा आता है। क्या आप जानते हैं कि भारत को हिंदुस्तान का नाम पारसियों के ने भारत के उत्तर पश्चिम में स्थित सिंधु नदी के कारण दिया, क्योंकि फारसी भाषा में सिंधु का उच्चारण हिंदू के रूप में होता है, यानी कि फारसी भाषा में जो सिंधु क्षेत्र था ना उसको हिंदू कहते थे वो लोग, और इसीलिए इसका नाम पड़ गया भारत या हिंदुस्तान, ठीक है ना, क्या पड़ गया, हिंदुस्तान, हिंदुओं का स्थान, ठीक है।
भारत में राष्ट्रीय चेतना, अब राष्ट्रीय चेतना समझते हैं, बहुत सारे आंदोलन चले थे ना, तो उन्हीं के बारे में। राष्ट्रीय राजनीतिक चेतना किसी राष्ट्र के निवासियों में पाई जाने वाली सामुदायिक भावना है जो उनके संगठन को सुदृढ़ करती है। भारत में राष्ट्र का बोध प्राचीन काल से रहा है, लेकिन विदेशियों से लगातार संघर्ष से वह थोड़ा धीमा पड़ गया था। 19वीं सदी के समाज सुधार आंदोलनों ने फिर से भारतीयों में एकता और संघर्ष की राष्ट्रीय भावना की को तीव्रता प्रदान की। 18वीं सदी में ही ब्रिटिश शासन की स्थापना और विस्तार के साथ ही भारत के हर क्षेत्र में लोगों ने लगातार संघर्ष किया, जिसमें अखिल भारतीय प्रतिक्रिया अठारह सौ सत्तावन की महान क्रांति के रूप में हुई। भारत में राष्ट्रीय चेतना की यह तीव्रता सांस्कृतिक पुनर्जागरण के परिणाम स्वरूप तथा अंग्रेजों के औपनिवेशिक शोषण के विरुद्ध हुई तीव्र प्रतिक्रिया का परिणाम थी। जब इसरो के किसी मिशन को सफलता मिलती है, अब ये इसरो क्या आ गई, इसरो कौन सी बला गई, देखो हम इसको हिंदी में लिख रखा है, वैसे इसको ऐसे लिखा गया, ठीक है ना, ऐसे छोटे ही फॉर्म है ये ISRO, Indian space research organisation ही, ठीक है ना। मतलब ये क्या है, ये जो है ना आसमान, आसमान बोल रहा हूँ, छोटी चीज़ पे नहीं बड़े बजाते हैं। हम अंतरिक्ष में जो सैटेलाइट भेजते हैं, चंदा मामा पे अभी मिशन भेजा था हमने, याद हो आपको, आपने देखा होगा टीवी पे बहुत बवाल मचा था कि चांद पे भारत ने भेजा अपना चंद्रयान, चंद्रयान। आप गूगल पे सर्च मार के देखना, मिलेगा आपको। तो चंद्रयान के बारे में आपको बहुत सारा फैक्ट मिले। ऐसे बहुत सारी जो सैटेलाइट है, अभी हमने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था शायद I think one one nine satellite एक ही रॉकेट में बैठा के भेज दी और वहाँ पर जाके लॉन्च कराए। तो ऐसे बहुत खतरनाक मिशंस करे हैं इसरो ने। तो इसरो ने बहुत अहम योगदान दिया है अपनी जो टेक्नोलॉजी है उसको डेवलप करने में। तो जब इसरो के किसी मिशन को सफलता मिलती है अथवा जब हमारी सेना पड़ोसी देश में छिपे आतंकवादियों पर सर्जिकल स्ट्राइक करती है, या फिर ये सर्जिकल स्ट्राइक किसकी बात हो रही है समझ गए ना, पाकिस्तान के अंदर हमने करी थी एक सर्जिकल स्ट्राइक जिसमें उनको, उनके आतंकवादियों को मार गिराया था, या फिर खेल के मैदान में हमारे देश की टीम वर्ल्ड कप जीत जाती है यानी क्रिकेट में, तो हमें जो अनुभव होता है वही राष्ट्र प्रेम और राष्ट्रीयता है। अब ये पुरानी पुरानी बातें हैं, अभी तो और भी बहुत सारे मेडल वेडल आते रहते हैं, तो हर चीज़ को हम राष्ट्र प्रेम और राष्ट्रीयता के नाम से जानते हैं। अब राष्ट्रीय चेतना जगाने वाले तत्वों का विवरण जो है कुछ इस प्रकार से हम दे सकते हैं। और ये इतना साफ फोटो कैसे लगा दिया तुमने यार, मतलब बुक वालों को ये सोचना नहीं पड़ा कि इसमें क्या दिखेगा हमको, भाई इससे साफ नहीं मिला फोटो, थोड़ा अच्छा लगा देते यार कम से कम। समाज सुधार आंदोलन, समाज सुधार यानी कि समाज को सुधारने वाला आंदोलन। देखो ये आंदोलन शुरू करा था, वैसे तो हम पिछले चैप्टर में काफ़ी सारा पढ़ के आए इनके बारे में। राजा राम मोहन राय का ब्रह्म समाज आंदोलन। राजा राम मोहन राय को आधुनिक युग का जनक भी कहा जाता है, नए युग का अग्रदूत भी कहते हैं उसको। तो ये पूछ सकते हैं आपसे एग्जाम में कि आधुनिक युग का जनक किसको कहा जाता है, तो पता होना चाहिए राजा राम मोहन राय को कहते हैं। नए युग का अग्रदूत किसे कहते हैं, तो राजा राम मोहन राय को कहते हैं। वो भी उन्होंने 1828 में ब्रह्म समाज की स्थापना कर सती प्रथा, जाति प्रथा, छुआछूत ऐसी कुरीतियों को समाप्त करने का प्रयास किया।
उन्होंने प्रेस अध्यादेश का जमकर विरोध किया तथा भारतीयों में राष्ट्रीय राजनीतिक चेतना जागृत की। वे पहले भारतीय थे जिन्होंने देशवासियों की कठिनाइयों और शिकायतों को ब्रिटिश सरकार के सामने रखा। मतलब इससे पहले किसी की हिम्मत नहीं हुई कि भाई ऐसे सीधा जाके जो है ब्रिटिश सरकार के सामने बोल दे कि हमें ये दिक्कत आ रही है। ये पहला बंदा था राजा राम मोहन राय। तो सामने रखा तथा संगठित होकर राजनीतिक आंदोलन चलाने का रास्ता अपनाया। अब देखो हमें ज़्यादा नहीं मिलेगा, थोड़ा थोड़ा मिलेगा, छुटकू छुटकू सा, क्योंकि हम बात करेंगे अंग्रेजों की, हम यहाँ पे धर्म वर्म की ज़्यादा बात नहीं करेंगे, अंग्रेजों की बात करेंगे कि इन्होंने क्या क्या करा, ठीक है। स्वामी दयानंद सरस्वती का आर्य समाज आंदोलन। स्वामी दयानंद सरस्वती दूसरे महान समाज सुधारक थे। उन्होंने 1875 में आर्य समाज की स्थापना की और भारतीय समाज में व्याप्त अंधविश्वासों का घोर विरोध किया। उन्होंने वेदों की ओर लौटो का नारा देकर भारतीयों को वैदिक सभ्यता व संस्कृति की ओर आकर्षित किया। उन्होंने अपने ग्रंथ सत्यार्थ प्रकाश, उनका प्रसिद्ध ग्रंथ है ये, में स्वदेशी राज को विदेशी राज से अच्छा बताया। उन्होंने स्वदेश, स्वधर्म तथा स्वभाषा का विचार दिया। आर्य समाज ने भारत को अनेक राष्ट्रीय नेता भी दिए हैं। फिर आगे बढ़ते चले गए इनके वंशज और ये चीज़ें चलती रहती हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। स्वामी विवेकानंद का रामकृष्ण मिशन आंदोलन। 19वीं सदी के महान समाज सुधारकों में स्वामी विवेकानंद का नाम विशेष स्थान रखता है। वे रामकृष्ण परमहंस के पर, प्रिय शिष्य थे। उन्होंने शिकागो विश्व धर्म संसद, इसमें जो है हिंदू धर्म का प्रतिनिधित्व करा था और लोगों की बोलती बंद कर दी थी वहाँ पे जाके। अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में रामकृष्ण मिशन की नींव रखी उन्होंने। उन्होंने भारतीय सभ्यता व संस्कृति को विश्व की सर्वश्रेष्ठ सभ्यता कहा, जिससे भारतवासियों में सांस्कृतिक चेतना उत्पन्न हुई। उन्होंने दुर्बलता को पाप व मृत्यु कहा है तथा भारत का आह्वान किया कि उठो, जागो और तब तक मत रुको जब तक कि तुम अपना लक्ष्य प्राप्त ना कर लो। ये जो है ना, ये आज भी इम्प्लीमेंट कर सकते हो आप। आप अगर कुछ नहीं कर रहे हो भाई अपनी ज़िंदगी में, ऐसे चिल मार रहे हो और पढ़ने वढ़ने पे कुछ ध्यान नहीं है भाई, अगर या फिर देखो एक्चुअली में लाइफ में पढ़ना ही ज़रूरी नहीं होता, और भी बहुत सारी चीज़ें होती है यार लाइफ में, हम बहुत कुछ अचीव कर सकते हैं, हम सीख, हमें सीखना है। एक्चुअली में हमको यहाँ किताब में रट के नंबर लेके भाई क्या कर लोगे ये बताओ। अगर आपके सौ में से 99 नंबर आ गए, ठीक है, वैसे मैं बता रहा हूँ मर्जी है लेने हो तो ले लो भाई, सबकी अपनी अपनी इच्छा होती है, लेकिन यहाँ पे अगर 99 आ गए और आपको जो है आप सक्सेस के मामले में क्या अचीव कर लोगे वहाँ पे, मतलब कोई फ़ायदा हुआ उस चीज़ को? ये आप सारा इतिहास पढ़ लोगे, आपको पता चल गया ऐसा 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 सीन है, फाइनली क्या कंक्लूजन रहेगा, क्या आपको उससे कोई आर्थिक सहायता मिलेगी, क्या जो है आपको कुछ स्किल मिलेगी, नहीं मिलेगी ना। तो ऐसी चीज़ों पे जो है ना बस नॉर्मली ऐसी स्टोरी पढ़ो, चिल माइंड वाली सीन होते हैं यहाँ पे, हमें थोड़ा बहुत पता लग जाता है। बट एक्चुअली में जो है ना आपको कुछ ना कुछ अपनी लाइफ में सीखते रहना। अगर आप हर रोज़ थोड़ा थोड़ा भी सीखोगे ना, ज़रूरी नहीं है वो आपकी यही जो है स्कूल वाली किताबें हो, बाहर की किताबें हो, जहाँ से भी आपको सीखने को मिले, बहुत सारे स्कोप है हमारे पास में करने को। अगर आपको नहीं पता कि हम अपनी लाइफ में कर क्या सकते हैं तो बता देना कमेंट में, मैं अलग से वीडियो बना दूंगा जिससे आपको आइडिया लग जाएगा हम क्या क्या अचीव कर सकते हैं अपनी लाइफ में, कितने सारे ऑप्शंस होते हैं एक्सेप्ट एजुकेशन, ठीक है ना। ये पढ़ाई स्कूलों वाली पढ़ाई के अलावा भी बहुत सारे ऑप्शन होते हैं हमारे पास में, बट हम वो डायरेक्टली नहीं कर सकते, पहले हमें पढ़ना पड़ेगा, हमें वो उस लेवल के लिए मेंटली प्रिपेयर भी होना पड़ता है, वो चीज़ें भी हैं, बट वो अलग किसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर आपको चाहिए तो कमेंट में बता देना। बट फिलहाल जो है ना ऐसा ही जो है इन्होंने करा था, इन्होंने पूरे भारत को बोला कि उठो, जागो और तब तक मत रुको। इसको भावना को समझो कि तुम जो है सोए पड़े हो, तुम कुछ नहीं कर रहे हो, आलसी हो रखे हो, अब तुम जाग जाओ और तब तक मत रुकना जब तक तुम्हें तुम्हारा जो टारगेट है वो तुम्हें नहीं मिल जाए। अब मेरा टारगेट क्या, मान लो मेरा टारगेट है मेरे को ये किताब आपको पंद्रह दिन में करवानी है, ठीक है। अब पंद्रह दिन में मैं ऐसे तो करवाऊंगा नहीं, देखो भाई नौ चैप्टर हैं, नौ चैप्टर में लिखना भी है मेरे को, लिखने में लिटरली अगर आपको नहीं पता मैं बता देता हूँ, अगर मेरे को दो घंटे लग रहे हैं एक वीडियो बनाने में, जनरली ये वीडियो बनाने में दो घंटे लग जाते हैं आराम से, तो उसके बाद में जो है मेरे को जो लिखने वाला काम है ना उसमें लगभग लगभग मेरे को बारह घंटे का टाइम लगता है। बारह घंटे मैं एक दिन में तो जाग के कोई कर नहीं सकता, तो दो दिन लग जाते हैं लिटरली इस चीज़ को करने में, मतलब डेढ़ दिन मान लो यार, तो बहुत टाइम लगता है। बट फिर भी अपना टारगेट है यहाँ तक, तो उसके लिए क्या करना है, अब तब तक नहीं रुकना है मेरे को जब तक मेरे को अपना लक्ष्य प्राप्त नहीं हो जाता। वो आपका लक्ष्य, मैं एज एग्जांपल बता रहा हूँ, तो आपका जो भी लक्ष्य हो सकता है कुछ भी, तो उसके लिए तब तक तुम मेहनत करते रहो जब तक तुमको वो अचीव नहीं हो जाता। इस प्रकार उन्होंने भारतीयों में आत्मसम्मान और स्वाभिमान की भावना भर दी और राजनीतिक चेतना उत्पन्न करी थी। इसकी स्टोरी लाइन पढ़ना, बाकियों की मैंने देखा है नॉर्मल है, बट ये स्वामी विवेकानंद के जो है ना स्पीच वगैरह, देखो यहाँ पे शिकागो विश्व धर्म संसद इसमें जो है स्पीच दी थी, तो उसको पढ़ना कभी गूगल पे जाके, तो मस्त है वो, खतरनाक वाली, क्या बोला था उन्होंने। चलो आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे एक गतिविधि दे रखी है, आप खुद ही कर लेना। आगे बढ़ते हैं, इससे आगे भी यहाँ पे है थियो आई थियोसोफिकल आंदोलन। ये कौन सा आंदोलन आ गया, पहली बार सुन रहा हूँ मैं भी, चलो कोई ना होगा कोई आंदोलन, देखते हैं। भारतीय हिंदू धर्म और संस्कृति से प्रेरित विदेशियों ने थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना करी थी। ओहो, इन लोगों ने करी थी, देखो यहाँ पे भारतीयों ने नहीं करी, इससे प्रेरित विदेशियों ने करी थी, इसीलिए अजीब सा नाम है ना, क्योंकि भारत वाले भाई ऐसा खतरनाक और टेढ़ा मेढ़ा नाम नहीं रखते, भारत वाले सिंपल नाम रखेंगे प्यारा सा। इन ये विदेशी थे और विदेशियों ने इसकी स्थापना करी थी थियोसोफिकल सोसाइटी की। इस सोसाइटी की एक प्रमुख नेता आयरलैंड की महिला थी श्रीमती एनी बेसेंट। इसको आप जानते होंगे ना, एनी बेसेंट मैंने भी सुना है बट मेरे को नहीं पता था कौन है ये। भारतीयों ने जब अपने धर्म, सभ्यता और संस्कृति की प्रशंसा इस विदेशी महिला के मुख से सुनी तो वे प्रभावित हुए बिना नहीं रह सके। अब वही काम है यार, विदेशी कुछ भी बोल दे भारत के बारे में अच्छा सा तो हम खुश हो जाते हैं। वही थी, वही काम हो गया था यहाँ पे, विदेशी महिला ने बोल दिया था तो लोग खूब प्रभावित हो गए उससे। अपनी सांस्कृतिक श्रेष्ठता के ज्ञान से भारत में आत्मविश्वास की भावना प्रबल हुई और उन्होंने राष्ट्रीय आंदोलनों में और भी ज़्यादा बढ़ चढ़ कर भाग लेना शुरू कर दिया। उन्नीसवीं शताब्दी के इन समाज सुधार आंदोलनों ने भारतीय जनता में जागरूकता उत्पन्न की तथा राजनीतिक चेतना का वातावरण तैयार किया। इतिहासकार ए आर देसाई के अनुसार ये आंदोलन कम या अधिक मात्रा में व्यक्तिगत स्वतंत्रता और सामाजिक समानता के लिए संघर्ष थे और उनका चरम लक्ष्य था राष्ट्रीयता, ठीक है ना, मतलब अपना एक राष्ट्र बनाना। इन आंदोलनों ने भारतवासियों में समानता और उदारता के बीज बोए तथा उनमें आत्मविश्वास और आत्मसम्मान की भावना जागृत करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। चलो आगे बढ़ते हैं, अंग्रेजों की शोषणकारी आर्थिक नीतियों की प्रतिक्रिया। चलो जानते हैं ईस्ट इंडिया कंपनी, ये वो कंपनी है जो अंग्रेज लेके आए थे, एक एज आ व्यापारी कंपनी बन के आए थे अंग्रेज। ऐसा नहीं था कि सीधे आए और अटैक मार दिया बाहर के राजाओं की तरह, ऐसा नहीं हुआ था। यहाँ पे आए अंग्रेज, भाई साहब हमें व्यापार करना है आपकी कंपनी के साथ में, चलो ठीक है हमारी कोई कंपनी होगी उस समय, तो वो उन्होंने अपनी कंपनी का नाम बता दिया ईस्ट इंडिया कंपनी। उसी कंपनी के साथ व्यापार करने लगे और फिर उनको लगा यार यहाँ तो मज़ा आ रहा है, चलो कब्जा मारते हैं यहाँ पे आके। तो वो कंपनी ने बाद में कुछ और ही सीन कर दिया था, बट ईस्ट इंडिया कंपनी थी स्टार्टिंग की। तो इसकी स्थापना ब्रिटिश व्यापारियों ने अधिक से अधिक लाभ कमाने के लक्ष्य से की थी। सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था प्लासी का युद्ध, जो कि भारत का शासक हार गया यार, और इस युद्ध में अंग्रेज जीत गए थे। पहला युद्ध था बंगाल के अंदर हुआ था और इसकी वजह से ये घुस गए भारत के अंदर, जो है राजनीतिक सत्ता में आने लगे थे, मतलब राज करने लग गए थे एक तरीके से कह सकते हैं आप। तो लड़ाई के बाद व्यापारिक कंपनी राजनीतिक सत्ता में परिवर्तित हो गई, किंतु इसका लक्ष्य अभी भी अधिक से अधिक पैसा कमाना था भैया, और कुछ नहीं। सत्ता प्राप्ति के बाद इन्होंने इसने शोषण की प्रक्रिया को और मुखर कर दिया, मतलब शोषण जो हो रहा था वो और भी ज़्यादा तेज हो गया। इसने शोषणकारी आर्थिक नीतियां अपनाकर भारत का अधिक से अधिक शोषण व दोहन किया। प्रतिक्रिया स्वरूप स्थानीय क्षेत्रीय विरोध हुए, हर जगह लोग भड़क गए यार। अब जैसे आजकल जो है सरकार ला रही है आंदोलन वगैरह, मतलब पॉलिसी नीतियाँ वगैरह ला रही है ना, तो इससे लोग भड़क रहे हैं। तो वही सीन हो रखा था उस टाइम पे भी। ये इनकी सरकार, अंग्रेजी सरकार ने कब्जा मार लिया, उसके बाद गलत सलत नीतियाँ ला रही है। उनको तो फायदा हो रहा था, बस लोगों को फायदा नहीं था उसका, तो इसीलिए लोगों ने विरोध करे, जो बाद में राष्ट्रीय विरोध में परिवर्तित हो गए। पूरा देश उसका विरोध करने लगा। अब बाद में क्यों हुए? क्योंकि भाई साहब ये प्लासी की लड़ाई के बाद बंगाल बंगाल में नहीं रहे, इन्होंने पूरे भारत में कब्जा मार लिया। अंग्रेजों की शोषणकारियाँ नीतियाँ कुछ इस प्रकार से दे रखी है हमको। चलो जानते हैं किस प्रकार से उन्होंने बेचारे गरीब लोगों को, भारत के कमज़ोर लोगों का शोषण कर डाला। शोषणकारी भू राजस्व नीतियाँ। अंग्रेजों ने भारत के अलग अलग भूभागों पर, भूभाग समझते हो ना, हिस्सों पर अलग अलग भू राजस्व नीतियाँ लागू की। जैसे पूर्व में स्थायी बंदोबस्त, दक्षिण में रैयतवाड़ी, उत्तर में महालवाड़ी। इन सब भू राजस्व नीतियों में राजस्व की मात्रा अधिक थी। राजस्व होता है राज्य के लिए जो कर देना होता है ना, जमीन के ऊपर जो है उगाही, हरियाणा में बोलते हैं उगाही बोलते हैं, तो उगाही दी जाती थी। मतलब कि बोल सकते हो जमीन के ऊपर जो है ना कर देना होता था। जमीन है आपके पास, मान लो एक किला, आपको उसके लिए दो पैसे देने हैं, ठीक है, दो पैसे देने हैं। अगर आपके पास दस किले हैं तो आपके बीस पैसे देने पड़ेंगे। आपकी खेती हो ना हो, फसल बर्बाद हो, बढ़िया हो, कुछ मतलब नहीं उनको, उनको फिक्स चाहिए था बीस पैसे। और वो बीस पैसे उस टाइम पे मान लो कि हमें, हमारी जो खेती थी ना उस टाइम पे लगभग पचास पैसे साठ पैसे ऐसी ही होती थी, ज़्यादा होती भी नहीं थी। और उतनी होने के बावजूद इनको इतनी सारी लगान चाहिए होती थी, तो इसकी मात्रा बहुत ज़्यादा दिखती है। और राजस्व कठोरता से वसूल किया जाता था, जिससे कृषि पर निर्भर विभिन्न वर्गों में असंतोष बढ़ने लगा। लोग भड़केंगे यार, अब मतलब मान लो बढ़िया हो रही है फसल, कोई दिक्कत नहीं, दे दो। अब फसल खराब हो गई, ऊपर से तुम्हें राजस्व दो, अब भैया खुद भूखे मर रहे हैं, तुम्हें राजस्व पहले चाहिए, तो उसकी वजह से लोग भड़कने लगे और क्या करेंगे। तथा वे ब्रिटिश शासन के अंत की कामना करने लगे कि वही यार मुंह से ना निकले अब, तो है ना, सत्यानाश वगैरह हो जाए, गालियां देंगे लोग। किसानों ने बड़े बवाल मचाए फिर बाद में और आंदोलन कर दिए। अब वो आंदोलन ऐसा नहीं था एकदम से उठ गए, वो अलग अलग हिस्सों में थोड़े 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 उठते रहे, लोग परेशान पीट रहे अंग्रेजों को। अब दूसरी नीति थी शोषणकारी व्यापारिक नीति। ऐसा नहीं था कि सिर्फ किसानों के ऊपर सारे अत्याचार हो रहे थे। सत्रह सौ सत्तावन तक कंपनी की व्यापारिक नीतियों से व्यापार संतुलन भारत के पक्ष में होने से भारत को लाभ हो रहा था, मतलब इस टाइम तक। इसके बाद तो अंग्रेज घुस गए, लेकिन सत्रह सौ सत्तावन के बाद कंपनी ने पहले व्यापारिक एकाधिकार और फिर स्वतंत्र व्यापार की नीति अपनाकर भारत को कच्चे माल का निर्यात देश व तैयार माल का आयात देश बना दिया। यहाँ पे समझो आप, कंसेप्ट समझो, भारत वाले क्या करते थे, भारत में पैदावार हुई, यहाँ पे हमने कुछ उगा दिया, उससे कुछ सामान बनाया यहाँ पे, और हमने उसको जो है निर्यात कर दिया, बाहर किसी दूसरे देश में भेज दिया, और जो भी लाभ आया या ऐसे लाभ, तो वो आ गया हमारे देश में। लेकिन उन्होंने क्या करा, इन्होंने सिस्टम बदल दिया, नीति अपनाई, भारत को कच्चे माल का निर्यातक देश, यानी कि हम अब पक्का माल नहीं भेज रहे, हम डायरेक्ट इसको भेज रहे हैं और यहाँ पे हमें लाभ नहीं हो रहा है। एक्चुअली समझो लाभ यहीं से निकलता है, यहाँ से लाभ नहीं निकलेगा, यहाँ से बहुत कम लाभ होता है। तो यहाँ से कच्चा माल जा रहा है उधर और उसके बाद तैयार माल यहाँ आ रहा है। मतलब जो लाभ के लिए जो सामान हम वहाँ भेज रहे थे ना, रिवर्स हो गया, उल्टा सिस्टम हो गया। अब ये लाभ आ गया यहाँ से वहां जाने लग गया हमारा लाभ इंग्लैंड के साइड में।
तो तैयार माल का आयातक देश बना दिया, जिससे यहाँ के हस्तशिल्प, हाथों से जो कलाएं होती है, हाथों से सामान बनाते हैं, लघु उद्योग सब नष्ट हो गए और भारतीय व्यापारियों को बहुत नुकसान उठाना पड़ा। बहुत सारे धंधे बंद हो गए लोगों के, मतलब यार गरीबी हो गई ना, अब करेंगे क्या। कच्चा माल वहाँ बिक रहा है, पक्का माल यहाँ बिक रहा है, पक्के माल में कमाई नहीं है, कमाई हो रही है अंग्रेजों की, भारत वालों को बेचारों को मेहनत, मतलब सारी मेहनत भारत वाले कर रहे हैं, कमाई अंग्रेज लेके जा रहे हैं, वो सीन हो गया था। यातायात व संचार की नीतियाँ। भारत के आंतरिक भागों से कच्चे माल को बंदरगाहों तक लाने तथा बंदरगाहों से यूरोपीय माल को आंतरिक भागों तक पहुंचाने के लिए अंग्रेजों ने यातायात के नए साधनों का विकास किया। अब यातायात के साधन इनको चाहिए थे, हमको नहीं चाहिए थे भाई। हम अपना रेडी में बैठ के अपना मस्त चिल मारते हुए जा रहे थे, लेकिन नहीं, इनको तो अपनी अलग चुल मची हुई थी। इन्होंने क्या करा, भारत के अंदर रेल बना दी, सड़कें बना दी, उनका जाल बिछा डाला पूरा। आप बोलोगे भाई सही तो करा इन्होंने, अब बेकार क्या कर दिया। देखो इन्होंने फायदा करा लेकिन नुकसान भी उतना ही करा। देखो फायदा तो होता ही है, अब कुछ भी नीति आएगी उसका कुछ ना कुछ फायदा होता है, कुछ बहुत नुकसान होता है, फायदा कम होता है वैसे। लेकिन जो भी है, यहाँ पे जो रेल थी ये चीज़ें आ चुकी थी देश के अंदर और इनका जाल बिछ गया था। ऐसा नहीं है कि देखो भलाई का ज़माना है इनका कि भाई साहब आप लोग को लगा सब बढ़िया हुआ, लेकिन हाँ बहुत सारे लोगों की ज़मीन छीनी गई होंगी रेलवे ट्रैक के चक्कर में, सड़कों के चक्कर में, तो बहुत कुछ हुआ होगा। इसके साथ साथ संपूर्ण भारत पर कठोर नियंत्रण के संचार के नए साधन जैसे कि डाक और तार भी विकसित कर दिए गए, ताकि जो है ना वो इधर की बात उधर तक जल्दी पहुंच पाए। किंतु इन सभी साधनों का लाभ भारतीयों को भी हुआ और उसमें एकता और राजनीतिक चेतना का प्रसार हुआ। भारत वालों को मान लो कहीं दूर जाना हो, आंदोलन स्पीड में लेके जाना हो, सड़कों से बगलो, रेल से बगलो, तो जो भी है फायदा भारत वालों को भी हुआ बाद में। बट जो भी था कुछ फ़ायदा कुछ नुकसान चलता ही है। अब धन का निकास, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी। ये प्रॉब्लम क्या थी कि भारत वालों का जो पैसा था वो सारा जो फ़ायदा था वो इंग्लैंड जा रहा था। चलो जानते हैं क्या हुआ था। भारत में ब्रिटिश शासन का स्वरूप सदा विदेशी बना रहा, मतलब वो भारत के होके भारतीय नहीं बने, मतलब भारत वाले रीति रिवाज या भारत होते हैं ना बहुत सारे जो है, मतलब भारत बहुत सारी सभ्यताएं हैं, भारत पे हमला करा, मुगलों ने हमला करा, मुगल भारतवासी बन गए, भारतों में रहने लग गए, अपना यहीं का सिस्टम अपना लिया। लेकिन ये लोग ऐसे नहीं थे, इन्होंने विदेशी थे, विदेशी ही बने रहे और भारत से बहुत बड़ी मात्रा में धन, वेतन, युद्ध खर्च, गृह भार, सेना पर खर्च, ये सारा कुछ बहाने, सब बहानों से इंग्लैंड भेजते रहे पैसे को, और इसके बदले में भारत को कुछ भी नहीं मिला। इससे ही हम धन का निकास कहते हैं, यानी कि देश का पैसा देश से लूट लूट के ले जा रहे हैं, सोना चांदी हीरे मोती जो फंस रहा है लूट के लेके जा रहे हैं, मतलब लूट रहे हैं, लेकिन ऐसे नहीं कि सीधा सीधा उठा के भाग लिए, ना रे ना, हम थोड़े थोड़े लूटेंगे, तुम करते जाओ काम, हम लूटते जाएंगे तुमको। तो ऐसी कंडीशन थी इनकी। इसकी विस्तृत व्याख्या राष्ट्रीय नेता दादा भाई नौरोजी ने अपनी पुस्तक में करी है, जिसका नाम है poverty and un British rule in India, अठारह सौ छिहत्तर में लिखी थी, उसमें करी है, और इसे भारत की दरिद्रता का मुख्य कारण माना गया।
इन नीतियों, ये कुछ नीतियाँ थी ना, समझ गए ना, नीतियाँ बहुत आसान सी थी, ज़्यादा मुश्किल थी नहीं। अब इन सारी नीतियों ने भारत को आर्थिक रूप से दृढ़ बना दिया, मतलब कमज़ोर बना दिया। दादा भाई नौरोजी, रोमेश चंद्र दत्त जैसे लेखकों ने अपनी पुस्तकों में ब्रिटिश सरकार के शोषण और दोहन का कड़वा विरोध किया, सॉरी कड़वा बोल रहा हूँ, कड़ा विरोध किया, खतरनाक वाला विरोध करते रहे। अगर आप जानते हैं, अगर आप मानते हैं कि ब्रिटिश शासन की भारत को बहुत देन है, तो आपको दादा भाई नौरोजी की poverty and un British rule in India तथा रमेश चंद्र दत्त की इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया, ये दोनों किताबें पढ़नी चाहिए। और यहाँ पे आपको किताबों के थंबनेल भी दे दिए, फोटो दे दिए आपको, अगर मन करे तो कभी चिल मार लेना पढ़ के, बाकी करोगे नहीं आप, है ना। चलो आगे देखते हैं। वास्तव में ब्रिटिश शासन ने सोने की चिड़िया कहे जाने वाले भारत को आर्थिक रूप से कमजोर देश बना दिया, कमजोर देश में, गरीब देश में बदल दिया। अब हम जानते हैं प्यारी से टॉपिक, बहुत मजेदार कहानी है ना, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। तो ये जो है आई थिंक सिक्स्थ क्लास में आई थी, झांसी की रानी की कहानी है, मज़ा आ जाता है यार उसको पढ़ के। तो वो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में ही थी, वो भी एक महान, मतलब बोल सकते हो एक महान योद्धा थी वहाँ पे, जो कि झांसी से लड़ी थी। और उसके अलावा भी बहुत सारे, मतलब बहुत सारे लोगों ने अलग अलग जगह से अपने पूरी सेनाएं ले बना बना के मतलब आंदोलन पूरे खतरनाक वाला करा था। चलो जानते हैं क्या हुआ था। ब्रिटिश शोषण और भारतीय सभ्यता व संस्कृति में अनुचित हस्तक्षेप के विरुद्ध भारत के प्रत्येक क्षेत्र में हर वर्ग में बेचैनी और असंतोष उत्पन्न हुआ, जिसकी चरम परिणति अठारह सौ सत्तावन की बड़ी क्रांति के रूप में सामने आई। मतलब देश का हर बंदा परेशान था इनसे। भारत के राजा, प्रजा, व्यापारी, हस्तशिल्पी, किसान, जमींदार, स्त्री पुरुष, हिंदू मुसलमान, सारे वर्ग इकट्ठे हो गए और उनकी शोषणकारी विदेशी शासन को उखाड़ फेंकने का सम्मिलित प्रयास किया। हजारों की संख्या में भारतीयों का बलिदान हुआ। अब लोग मारेंगे भैया, युद्ध लड़ाई मचेगी तो युद्ध भी होगा, मरेंगे भी लोग। इस राष्ट्रव्यापी संघर्ष को अंग्रेज अपने आधुनिक अस्त्र शस्त्र से दबाने में सफल तो हो गए। अस्त्र शस्त्र समझते हो ना, गोली मार दी लोगों को, तोप से उड़ा दिया। अब भारत वालों के पास क्या तलवार उठा के घूम रहे हैं, तो भाई पोपट तो कटेगा कहीं ना कहीं। किंतु इस क्रांति की वीर गाथाएं भारतीयों में सदा बलिदान और शौर्य की भावनाएं जागृत करती रही। इस संघर्ष के पश्चात भारतीयों में संगठित राष्ट्रीय राजनीतिक चेतना की उत्पत्ति हुई, जिसने स्वतंत्रता प्राप्ति तक अंग्रेजों की नाक में दम करके रखा। यहाँ पे एक फैक्ट सा दे रखा है, अठारह सौ सत्तावन के क्रांतिकारियों की वीरगाथाओं, किस्सों, कहानियों से भारतीय उन्नीस सौ सैंतालीस तक प्रेरणा लेते रहे और उन्हीं के बहाने जो है अंग्रेजों को पेलते रहे। चलो आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे कुछ देर हमको। हरियाणा के लोगों ने इस क्रांति में बढ़ चढ़कर भाग लिया। अंबाला, रेवाड़ी, बल्लभगढ़, रोहतक, हांसी और झज्जर में जो है मेन जो हमारी क्रांतियाँ हुई थी। मेन जो है ना, मैंने देखा है इसमें से जो है मेन जो सेंटर थे वो थे, एक तो था रेवाड़ी, एक था झज्जर, ठीक है। ये दो सेंटर जो है काफ़ी प्रसिद्ध थे उस टाइम पे, बड़े बड़े जो है मतलब योद्धा यहाँ से निकले थे अपनी टीम लेके। तो यहाँ पे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पर जारी किया गया डाक टिकट, ये एक डाक टिकट है, वो फोटो लगा रखा उन्होंने। तो हरियाणा क्रांतिकारी की जानकारी आपको उठा जुटानी है तो मन करे तो जुटा लेना। चलो आगे जानते हैं, थोड़ा से बताया यार मजा कम हो गया ये तो। चलो, भारत के गौरवशाली इतिहास पर शोध का प्रभाव, हमने शोध करी ना तो उसका क्या प्रभाव पड़ा देखते हैं। Sir William Jones, Monier Williams, James Prinsep, Max Max Muller Rath, Max Muller अलग है, राथ अलग है, कनिंघम जैसे विदेशी विद्वानों ने प्राचीन भारतीय इतिहास का शोध करके भारत की प्राचीन गौरवशाली संस्कृति और ऐतिहासिक धरोहर को विश्व के सामने रखा। जेम्स प्रिंसेप ये काफ़ी प्रसिद्ध बंदा है, इसने ब्राह्मी लिपि पढ़ने के से अशोक के जो महान अशोक महान जैसे मौर्य सम्राट की जानकारी मिली। मतलब उसने बहुत सारे जो है ना स्तंभ बना रखे थे अशोक ने, और वो ब्राह्मी लिपि में लिखे हुए थे। अब उसको जो है पढ़ा था इसने जेम्स प्रिंसेप ने, तो उसकी वजह से हमको वो समझ में आया कि वो क्या लिख के गया था। तो वहीं कनिंघम ने पुरातात्विक उत्खनन से भारत की महान प्राचीन धरोहर का पता चला। यह ऐतिहासिक धरोहर किसी भी प्रकार से यूनान और रोम की सभ्यताओं से कमतर नहीं थी, कमजोर नहीं थी। कई विदेशी विद्वानों ने वेदों और उपनिषदों का गुणगान किया, जिससे भारतीयों में आत्महीनता के स्थान पर आत्मसम्मान और स्वाभिमान की भावना का आविर्भाव हुआ। इन सभी शोध कार्यों के कारण राजनीतिक चेतना का उदय हो गया। चलो आगे देखते हैं इस पैसेज के अंदर, शायद आई थिंक लास्ट पैसेज होगा आपका ये। भारत के गौरवशाली इतिहास के प्रचार प्रसार में एशियाटिक सोसाइटी का विशेष योगदान रहा। अब ये सोसाइटी ने क्या करा देखते हैं। एशिया महाद्वीप, एशिया महाद्वीप समझते हो ना, भारत, चाइना, रूस, ये पूरा एशिया महाद्वीप हमारा। तो एशिया महाद्वीप में एशियाटिक सोसाइटी ज्ञान और अनुसंधान का सबसे प्राचीन केंद्र है, जिसकी स्थापना सर विलियम जोन्स की पहल पर सत्रह सौ चौरासी में हुई थी। सोसाइटी का नाम पिछली दो शताब्दियों के काल चक्कर में बा कई बार बदला गया, जैसे कि एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल इसको नाम रख दिया, the Royal Asiatic Society of Bengal इसको बना दिया, और जुलाई उन्नीस सौ बावन से जो है इसको एशियाटिक सोसाइटी के नाम से ही जाना जाने लग गया, अलग-अलग नामों से पहचानने लग गए इसको। उन्नीस सौ चौरासी से एशियाटिक सोसाइटी को भारत के संसद के एक अधिनियम द्वारा राष्ट्रीय महत्व के संस्थान के रूप में स्थान प्राप्त है। चलो अभी देखते हैं। अरे भाई और भी बच गया हमारा, थोड़ा सा बचा होगा, फिर ज़्यादा नहीं बचा होगा। अभी हाल ही में हरियाणा के राखीगढ़ी में हुए उत्खनन ने आर्यों के हमलों के सिद्धांत की पुरानी धारणा को ध्वस्त कर दिया। अब वहाँ पे जाओ और भैया ये हड्डियाँ देख के आओ, ठीक है, जाओ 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 जाओ, अभी रुको मत तुम, बिल्कुल हड्डियाँ देख के आनी है तुमको यहाँ पे। अंग्रेजों ने, अंग्रेजों में प्रजातीय दंभ और भारतीयों में दुर्व्यवहार। यूरोपीय विशेषकर अंग्रेजों ने इसमें प्रजातीय दंभ पाया जाता था। वे स्वयं को उच्च प्रजाति का और भारतीयों को निम्न और निष्कृष्ट प्रजाति का मानकर उनसे घृणा करते थे। वे भारतीयों को हबसी, काला बाबू आदि नामों से पुकारते थे और उनके साथ बुरा व्यवहार करते थे। पर जातीय विभेद की नीति के आधार पर भारतीयों के साथ अनेक प्रकार का दुर्व्यवहार किया जाता, जैसे एक ही अपराध के लिए भारतीयों को अधिक और अंग्रेजों को कम दंड देना।
सरकारी नौकरियां भारत वालों को कम देना, ऊंचे पदों पर नियुक्तियों में, रेलों में, पार्कों में भी दुर्व्यवहार किया जाना। प्रतिक्रिया स्वरूप भारतीयों में राजनीतिक चेतना उत्पन्न हुई। एल्बर्ट बिल विवाद भी अंग्रेजों की जातीय विभेद की नीति को हमको दर्शाता है। अब यहाँ पे प्रजातीय विभेद अंग्रेजों द्वारा भारतीय और यूरोपीय लोगों के बीच किया जाने वाला भेदभाव, उसको हम कहते हैं परजातीय। प्रजाति होते हैं ना, मतलब उनकी जाति अलग है, हमारी अलग है, वो वाला सीन है यहाँ पे। समाचार पत्रों की भूमिका। 19वीं सदी के आरंभ से ही भारत में समाचार पत्र प्रकाशित होने लग गए थे। राजा राममोहन राय द्वारा प्रकाशित बंगदूत नाम से संवाद कौमुदी, ब्रह्मनिकल प्रारंभिक समाचार पत्र थे। बाद में और भी अनेक समाचार पत्र जैसे बंगाली, अमृत बाजार पत्रिका, इंदु प्रकाश, मराठा, ये जो है और बहुत सारे लोगों ने Kesari, the Hindu, Kohinoor, Pratap, Young India, ऐसे बहुत सारे अखबार जो है प्रकाशित हुए हैं। अठारह सौ सतहत्तर ईस्वी तक भारतीय भाषाओं में छपने वाले समाचार पत्रों की संख्या एक सौ उनहत्तर तक पहुंच गई थी। इन समाचार पत्रों में अंग्रेजी सरकार की आलोचना प्रकाशित होने लगी। अब भारत वाले समाचार पत्र है भारतीय भाषा में छप रहे हैं तो बेइज्जती उन्हीं की करेंगे ना। और साथ ही इन समाचार पत्रों ने लोकतांत्रिक विचारों और स्वतंत्रता की भावना को जनता में लोकप्रिय बना दिया। कालांतर में ये आधुनिक भारतीय राष्ट्रीयता का दर्पण व जनता को शिक्षित करने का माध्यम भी बन गए। आओ जानते हैं कि राष्ट्रीय नेताओं के लेख अंग्रेजी सरकार को कैसे परेशान करते हैं, मतलब करते थे। अब क्या करेंगे। अठारह सौ सत्तानवे में पूना में भयंकर प्लेग की बीमारी फैल गई। बीमारी हो गई थी प्लेग नाम से, बहुत बहुत लोगों की जान गई थी इस बीमारी से। अंग्रेजी सरकार की ओर से जनता के लिए राहत कार्य में गति बहुत धीमी थी। तिलक ने सरकार की लापरवाही और संवेदनहीनता की कड़ी निंदा की। इसी बीच वहां पर एक कमेटी के अध्यक्ष रैंड और आर्यस्ट की चापेकर बंधुओं ने 27 जून अठारह सौ अठानवे को हत्या कर दी। अब ये रैंड जो है ना, रैंड को ठोक डाला। ये प्लेग मंत्री आया था अंग्रेजों का, तो उसको मतलब देश भड़का हुआ था ना, तो चापेकर बंधु थे, दो भाई थे, तो उन्होंने जो है इनको गोली मार के हत्या कर दी और उसके बाद में उनको मार डाला गया। मतलब अंग्रेजों ने पकड़ लिया और मारेंगे और क्या करेंगे। यह हत्या जनता के गुस्से और प्रतिरोध का प्रतीक थी। लोकमान्य तिलक ने अपने लेख में इस हत्या की निंदा की, किंतु इसके लिए सरकारी नीतियों को दोषी ठहराया। अंग्रेजी अखबारों की दृष्टि में तिलक दोषी था। अब वो तो भैया उनको क्या मतलब, उनको तो अपनी राजनीति बचानी है ना, तो उन्होंने क्या करा, तिलक जो है बेचारे के साथ में पोपट काट दिया। राजद्रोह के अभियोग में उन्हें अठारह महीने की कड़ी सजा सुना दी और इस दे इस घटना ने देश को, जनमानस को हिला के रख दिया। उसके बाद भी क्या हुआ जानते हो, मतलब अठारह महीने की सजा सुना दी ना, जैसे ही अठारह महीने के बाद देश में मतलब वो छुट के आया, जेल खत्म हुई, उसकी टाइम खत्म हुआ, तो उसके बाद में वापस से राजद्रोह का मुकदमा लगाया और छः साल के लिए जेल में डाल दिया। तो ये किया था उसके साथ में अंग्रेजों ने, और ताकि वो जो है जनता को अपने फेवर में ना कर सके और हमारी राजनीति बच सके।
राष्ट्रीय साहित्य की भूमिका, राष्ट्रीय साहित्य समझते हो ना, साहित्य तो समझते हो यार, किताबें विताबें, उनका क्या योगदान रहा। उन्नीसवीं सदी में समाचार पत्रों की भारतीय ही भांति ही राष्ट्रीय साहित्य ने भी उपन्यासों, निबंधों, नाटकों, कविताओं, कहानियों, जीवन चरित्रों के माध्यम से आधुनिक राष्ट्रीय चेतना जगाने में अहम भूमिका निभाई। दीनबंधु मित्र के नाटक नील दर्पण, बंकिम चंद्र चटर्जी के उपन्यास आनंद मठ, ये याद रख लेना, बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा था उपन्यास आनंद मठ नाम से। देवी चौधरानी, भारतेंदु हरिश्चंद्र के नाटक भारत दुर्दशा, वीर सावरकर की रचना the Indian war of independence अठारह सौ सत्तावन इत्यादि रचनाओं ने भारतीयों में राष्ट्रीय स्वाभिमान की भावना उत्पन्न कर दी। वैसे थंबनेल मस्त बना रखा यार, क्या ही पेंटिंग बना रखी उस टाइम पे भी। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का स्वातंत्र्य समर एक प्रसिद्ध ग्रंथ है जिसमें, जिसके लेखक प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी वीर सावरकर थे। इस ग्रंथ में उन्होंने तथाकथित सिपाही विद्रोह का सनसनीखेज और खोजपूर्ण इतिहास लिखकर ब्रिटिश शासन को हिला डाला था। इस ग्रंथ को प्रकाशन से पहले ही प्रतिबंधित होने का गौरव प्राप्त है, यानी कि प्रकाशित होने से पहले ही प्रतिबंध लगा दिए गए थे इस पे, बैन कर दिया इसको इलीगल बता के। बंगा, बांग्ला नाटककार दीन बंधु मित्र का 1860 में प्रकाशित नाटक नील दर्पण महत्वपूर्ण कृति है। इस नाटक में बंगाल के किसानों के ऊपर अंग्रेजों द्वारा किए गए अमानुषिक अत्याचारों की बड़ी भावपूर्ण अभिव्यक्ति हुई है। यानी कि जो नील की खेती करते थे, नील दर्पण इसीलिए कहा गया शायद इसको, नील की खेती कर, करवाते थे बंगाल में किसानों से जबरन, तो उसके बारे में किसानों के ऊपर अत्याचार हुआ बहुत सारा उसको लेके, तो वो सारा यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे हमको बता रखा है बांग्ला में रविंद्रनाथ टैगोर, असमी में लक्ष्मीनाथ वेजबा, मराठी में विष्णु शास्त्री चिपलू चिपलूणकर, तमिल में सुब्रमण्यम भारती, हिंदी में मुंशी प्रेमचंद और उर्दू में, अब ये देखो सब जानते हो ना कौन है ये, ये लेखक थे भैया उस टाइम के, ठीक है, कंफ्यूजन नहीं होना भाई कौन आ गई है। देखो प्रेमचंद तो समझते हो, प्रेमचंद की कितनी सारी कहानियाँ आती है। अब पहला चैप्टर भी आया हुआ है यार आपका हिंदी में, दो बैलों की कथा वाला है ना, तो ऐसे ही बहुत सारे हैं, ये बहुत सारे लेखक हैं। और उर्दू में अल्ताफ़ हुसैन हाली प्रमुख जो है राष्ट्रीय लेखक रहे हैं, इनकी रचनाओं ने राष्ट्रीयता की भावना को बढ़ावा दिया है। चलो यहाँ पे वंदे मातरम गीत दे रखा है, जिसको आप चाहो तो पढ़ लेना। राष्ट्रीय आंदोलनों में धार्मिक अनुष्ठानों का महत्व, धार्मिक क्या आप जानते हैं, फैक्ट दे रखा बस ऐसे ही आप पेपर वेपर में नहीं पूछते फैक्ट को। भारत में राष्ट्रीय आंदोलनों में धार्मिक अनुष्ठानों का विशेष महत्व है। कुछ राष्ट्रीय नेताओं ने धार्मिक पर्वों और उत्सवों का प्रयोग भी राष्ट्रीयता के प्रचार प्रसार और राजनीतिक जागरूकता के लिए किया। इनमें महाराष्ट्र में गणेश उत्सव, शिवाजी उत्सव, बंगाल में दुर्गा पूजा ये मुख्य मानी जाती हैं।
ये यहाँ पे थोड़ा फैक्ट देखा इसमें भी। वंदे मातरम गीत जो है बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा रचा गया है, ये पूछा जा सकता है एग्जाम में, अच्छे से या, याद रखना बस। वंदे मातरम किसने लिखा है? बंकिम चंद्र चटर्जी ने। यह स्वतंत्रता की लड़ाई में लोगों के लिए प्रेरणा का स्रोत था। इसके स्थान, इसका स्थान जनगण मन के बराबर है और इसे पहली बार अठारह सौ छियानवे में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के स्तर में गाया गया था। अब देखते हैं लॉर्ड लिटन की दमनकारी नीतियाँ। लॉर्ड लिटन क्या करके मानेगा, देखते हैं। लॉर्ड लिटन ये वॉइसरॉय बता रखा पहले भारत में इंग्लैंड से के सम्राट अथवा सरकार का प्रतिनिधि, उसको हम कहते थे वॉइसरॉय। तो लॉर्ड लिटन जो है अठारह सौ छिहत्तर से अठारह सौ अस्सी के बीच भारत का वॉइसरॉय रहा, मतलब अंग्रेजों का मेन लीडर रहा कह सकते हो। उसकी अन्यायपूर्ण प्रतिक्रियावादी नीतियों से भारत में आधुनिक राष्ट्रीयता की भावना का प्रसार हुआ। उनकी कुछ दमनकारी नीतियां बता रखी हमको यहाँ पे। अठारह सौ छिहत्तर में आईसीएस की प्रवेश परीक्षा में बैठने की आयु घटाकर 19 साल कर दी उन्होंने। अठारह सौ सतहत्तर में देश भर में अकाल के समय दिल्ली में शानदार शाही दरबार का आयोजन कर दिया। अठारह सौ अठहत्तर में शस्त्र अधिनियम पास करके भारतीयों द्वारा शस्त्र रखने पर प्रतिबंध लगा दिया कि तुम हथियार नहीं रख सकते घर में। अठारह सौ अठहत्तर में वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम पास करके भारतीय भाषाओं में छपने वाले समाचार पत्रों पर प्रतिबंध लगा दिया कि तुम जो भी अखबार छापोगे इंग्लिश में छापोगे। भाई ये क्या बकवास है। लॉर्ड लिटन की इन दमनकारी नीतियों के कारण भारतीयों ने इसका बहुत विरोध किया और फिर ठोक डाला होगा और क्या होगा। पश्चिमी शिक्षा और भारतीय बुद्धिजीवियों का योगदान। देखो हमें सारी चीज़ें है ना थोड़ी थोड़ी पता लग रही है, आप अगर नोटिस कर रहे होगे थोड़ा थोड़ा सा पता लग रहा है इसने क्या करा, ये ऐसे ऐसे भी हुआ, कुछ ऐसे ऐसे भी हुआ। डिटेल में नहीं जा रहे हम कहीं पे भी, डिटेल में जो है हम शायद अगली क्लास में पहुंच जाएंगे। तो देखते हैं लॉर्ड मैकाले के प्रयासों से 1835 ईस्वी में भारत में पश्चिमी अर्थात कि अंग्रेजी शिक्षा का प्रारंभ शुरू हो गया। कब हुआ था? 1835 में, ये याद रखना बस आप, ये तो बंदा है कोई भी भूल जाओगे आप वैसे भी। अंग्रेजी शिक्षा को लागू करने के पीछे अंग्रेजी सरकार का उद्देश्य था सस्ते क्लर्क चाहिए, क्योंकि देखो क्या हो रहा था दिक्कत देश में, ये अंग्रेज जो थे ना भारत में आ रहे थे, भारत में सस्ते नौकर चाहिए थे, टिकाऊ और सस्ते नौकर, लेकिन ये जो अपनी बकबक फेंक रहे थे अंग्रेजी में वो समझ नहीं आ रही थी किसी को, तो उसके लिए उन्होंने लोगों को पढ़ाया और इतना ही पढ़ाया कि वो उनको अपना मजदूर बना सके, सस्ते वाला मजदूर, वफादार नौकर बना सके। तो बस उसी के लिए इन्होंने पढ़ाया और कुछ मतलब नहीं था। और आज हम अंग्रेजी किस लिए पढ़ते हैं भैया, किस लिए पढ़ते हैं? हाँ समझ गए ना किस लिए पढ़ते हैं, तो सबको पता है यार किस लिए पढ़ते हैं हम, है ना, ताकि हम हवाबाजी कर सकें। चलो देखते हैं उद्देश्य जो है इनका सस्ते कलर, वफादार वर्ग और अंग्रेजी माल की अधिक से अधिक खपत करना था। आरंभ में ऐसा हुआ किंतु हुआ भी, किंतु शीघ्र ही अंग्रेजी पढ़कर भारत में एक नए भारतीय बुद्धिजीवी वर्ग का उदय होने लगा, यानी कि बुद्धिमान होने लगे भारत के लोग और इनको पेलने लगे इन्हीं के हिसाब से। फिर Milton, Shelley, बे, Bentham, Mill, Spencer, Rousseau, Voltaire ऐसे पश्चिमी साहित्यकारों और दार्शनिकों को पढ़कर तथा सत्रह सौ नवासी की फ्रांसीसी क्रांति, इटली और जर्मनी के एकीकरण और आयरलैंड के स्वतंत्रता संघर्ष से प्रेरणा लेकर यह वर्ग स्वतंत्रता और स्वशासन की ओर आकर्षित होने लगा। तत्कालीन अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं का प्रभाव। उस समय राष्ट्रीयता विश्व भर में हिलोरे मार रही थी, इसीलिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर राष्ट्रीयता की तीव्र लहरों ने भारतीयों को भी स्फूर्ति प्रदान की। सत्रह सौ छिहत्तर में अमेरिकी क्रांति, सत्रह सौ नवासी में फ्रांसीसी क्रांति, यूनान के स्वतंत्रता संघर्ष, इटली जर्मनी के एकीकरण, आयरलैंड के स्वतंत्रता संघर्ष ने ये सारी चीज़ों ने भारतीयों के मनोभावों को प्रभावित किया कि यार वो लोग बवाल मचा सकते हैं, उनको पीट सकते हैं, तो तुम क्यों नहीं पीट सकते। सुरेंद्र नाथ बनर्जी और लाला लाजपत राय मैजनी से प्रभावित थे, तो वहीं सुभाष चंद्र बोस पर गैरीबाल्डी का प्रभाव था। इसके अतिरिक्त अबिसी अबिसिनिया द्वारा इटली की पराजय, इटली को हरा दिया अठारह सौ छियानवे में, जापान द्वारा रूस की पराजय। अब ये देखो, ये आपको अजीब लग रहा होगा, मतलब क्या अजीब लगेगा भाई, मतलब नॉर्मली तो है, चलो कोई ना। देखो मैं बताऊंगा, इसको कंप्लीट करता हूँ एक बार। जापान द्वारा रूस की पराजय उन्नीस सौ पाँच में, इन घटनाओं ने भी आधुनिक भारतीय राष्ट्रीयता को जुझारू बनाने में योगदान दिया। देखो आपको ये पता है, नक्शा देखा है आपने, नाइन्थ में आ गए हो भाई, तो रूस कितना है, इतना बड़ा, और जापान है इत्तू सा रूस के आगे। तो इत्तू से देश ने इत्तू बड़े देश को हरा दिया, वो भी युद्ध के दौरान, उन्नीस सौ पाँच का युद्ध हुआ। तो भाई समझ लो, अब हमारा भारत कमज़ोर नहीं था, लोगों को समझ में आने लगा तुम कमज़ोर नहीं हो, तुम मान रहे हो तुम कमज़ोर हो, तो उसके लिए भी लोग जो है अब ज़्यादा उत्साहित होने लगे थे, बवाल मचाने लगे थे। विभिन्न राजनीतिक संगठनों की स्थापना, जैसे जैसे भारतीयों में राजनीतिक चेतना बढ़ती गई, वैसे वैसे राजनीतिक संगठनों का निर्माण होता चला गया। अठारह सौ अड़तीस ईस्वी में भारत में जमींदारों के हितों की रक्षा के लिए पहला राजनीतिक संगठन लैंड होल्डर सोसाइटी ये बनाई गई थी। अठारह सौ तरतालीस में फिर बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी ये बनी। उसके बाद दोनों को मिलाकर अठारह सौ इक्यावन में ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन का निर्माण किया गया। अठारह सौ पचहत्तर में इंडियन लीग, तो अठारह सौ छिहत्तर में इंडियन एसोसिएशन का निर्माण हुआ। अब ये जो है ना आपको कंफ्यूजन लग रहा हो भाई ये चल क्या रहा है, मतलब मजाक हो रहा है क्या, ये जो है ना संगठन बनाए जा रहे थे और ये जो साल है ना ये पेपरों में पूछेंगे आपसे, इसीलिए दे दिए इन्होंने, तो कंफ्यूज करने के लिए इतने सारे दे दिए ताकि आपको याद, वैसे तो सही है बट आपको याद रखने पड़ेंगे। कब मान लिया आपसे पूछेंगे इंडियन लीग की स्थापना कब हुई, अठारह सौ पचहत्तर में हुई, इंडियन एसोसिएशन की कब हुई, अठारह सौ छिहत्तर में हुई, ऐसे याद करने पड़ेंगे आपको ये बस निर्माण हुआ। इसी तरह से कई अन्य संगठन जैसे कि बॉम्बे एसोसिएशन, पूना सार्वजनिक सभा, मद्रास महाजन सभा, ऐसी सभाओं का भी गठन हुआ। इसी कड़ी में अठारह सौ पचासी में एक सेवानिवृत्त अंग्रेजी अधिकारी ए ओ ह्यूम ने इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना करी थी। कि, किसने करी थी? ए ओ ह्यूम ने इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना करी थी। इसके बाद भी अन्य अधिकारी, ये याद रखना जरूर से, ये पेपर में पूछ सकते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये इन बाकियों से।
इसके बाद भी कई अन्य राजनीति व क्रांतिकारी संगठनों जैसे कि अनुशीलन समिति, अभिनव भारत, गदर पार्टी, इनका भी निर्माण हुआ। इन संगठनों के माध्यम से आधुनिक राजनीतिक राष्ट्रीय चेतना की अभिव्यक्ति तो हुई ही, साथ में ही कई संगठनों ने इस चेतना के फलस्वरूप चले राष्ट्रीय आंदोलनों का नेतृत्व भी किया। अब यहाँ पे एक फैक्ट दे रखा है, क्या आप जानते हैं कांग्रेस की स्थापना के समय पहले अधिवेशन में हरियाणा से एकमात्र व्यक्ति अंबाला के लाला मुरलीधर शामिल हुए थे। हरियाणा से और कोई बंदा वहाँ नहीं गया था, सिर्फ यही गए थे। इस प्रकार खत्म हो गया आपका चैप्टर। इस प्रकार कहा जा सकता है कि भारत में आधुनिक राजनीतिक चेतना सांस्कृतिक पुनर्जागरण के फलस्वरूप उत्पन्न हुई, जिसमें Brahmo Samaj, Arya Samaj, Ramakrishna Mission, theosophic theosophical society की भूमिका महत्वपूर्ण थी। लेकिन साथ ही यह भी महत्वपूर्ण है कि औपनिवेशिक शोषण के विरुद्ध उत्पन्न हुई प्रतिक्रिया ने भी इसके उद्धार उभार में विशेष सहायता की। इसका ने, नेतृत्व तो पश्चिमी शिक्षा प्राप्त बुद्धिजीवी वर्ग ने किया, किंतु इसमें अनपढ़ ग्रामीण जनता की सहभागिता प्रमुख और महत्वपूर्ण थी, जो विदेशियों के शोषण और भारतीय संस्कृति में उनके हस्तक्षेप से खिन्न थी। साथ ही शहर का वह शिक्षित वर्ग भी इसमें शामिल हो गया जो अंग्रेजों के दोहरे मापदंडों तथा प्रजातीय विभेदों का शिकार हो गया था। अब यहाँ पे ये वाला तो बड़ा मस्त है, मतलब ये जो है ना आपको कह सकते हैं कि ये जो मेन हाईलाइट है ये वाला पूरा दस के दस कर लेना। तो इसमें क्या होगा, इसमें से सीधा पूछेंगे अमेरिकी क्रांति कब हुई, और सत्रह सौ छिहत्तर में हुई। फ्रांसीसी, ये मेन मेन बता दिया इन्होंने चैप्टर में, ये, ये साल जरूर से याद रख लेना, बाकी रखो ना रखो बट ये जरूर याद रख लेना। फ्रांसीसी क्रांति सत्रह सौ नवासी, भारत में अंग्रेजी शिक्षा का आरंभ कब हुआ अठारह सौ पैंतीस में, नील दर्पण नाटक का प्रकाशन अठारह सौ साठ में, poverty and un British rule in India का प्रकाशन अठारह सौ छिहत्तर में, इंडिया एसोसिएशन की स्थापना अठारह सौ छिहत्तर में, आईसीएस परीक्षा में बैठने की आयु घटाकर 19 वर्ष की गई अठारह सौ छिहत्तर में, अकाल के समय दिल्ली में शानदार शाही दरबार का आयोजन अठारह सौ सतहत्तर में, शस्त्र अधिनियम पारित हुआ अठारह सौ अठहत्तर में और वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम पास हुआ अठारह सौ अठहत्तर के अंदर। ठीक है, बाकी जो है हमें यहाँ पे क्वेश्चंस मिलेंगे। ये भाई ऐलान भी है, विचार भी करने बहुत बड़ा यार, बवाल मचेगा। चलो कोई ना, मैं इनको आपको क्वेश्चंस वगैरह प्रोवाइड करा दूंगा। तो प्ले लिस्ट में विजिट कर लेना, प्ले लिस्ट में मिलेंगे आपको सारी की सारी वीडियोस। और जो है पहले पेज पे अपडेट हो जाते हैं, अगर क्वेश्चन आंसर वगैरह लिखना हो ना तो डायरेक्ट वहाँ से लिख सकते हो। डिस्क्रिप्शन में मैं वेबसाइट का लिंक दे दूंगा। चलो वीडियो को करते हैं ख़त्म। मैं कवर करने वाला हूँ क्लास वन से लेकर ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट की वीडियोस हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में होने वाली है। तो सब्सक्राइब करो, साथ में घंटी दबाओ ताकि कोई भी अपडेट आए आपको बिल्कुल टाइम से मिल जाए।